फ्रेंड्स, हर हर महादेव। आज हम बात करने वाले हैं रुद्राक्ष को लेकर। यदि आप रुद्राक्ष धारण करने के बारे में सोच रहे हैं या आपने रुद्राक्ष धारण किया हुआ है तो किन नियमों का आपको विशेष रूप से पालन करना चाहिए, हम बात करेंगे इन इस वीडियो में इस बारे में। कौन कौन से वो पांच स्थान हैं जहां आपको रुद्राक्ष पहनकर नहीं जाना चाहिए। तो सबसे पहला जो स्थान है वह है जहां रुद्राक्ष को पहनकर नहीं जाना चाहिए, वह है प्रसूति गृह। यहाँ जहाँ जहाँ पर महिला ने बच्चे को जन्म दिया हो उस स्थान पर रुद्राक्ष को धारण नहीं करना चाहिए। दूसरा स्थान है किसी की शव यात्रा। जब हम किसी की शव यात्रा में जाते हैं तो हमें रुद्राक्ष को उतार देना चाहिए। तीसरा स्थान है सोने से पहले हमेशा आपको रुद्राक्ष उतार देना चाहिए, क्योंकि सोते हैं समय शरीर निस्तेज और अशुद्ध हो जाता है। चौथा नियम यह कहता है कि यदि आप दाम्पत्य जीवन में हैं तो रुद्राक्ष को रात्रि में उतार कर रखें और मासिक धर्म के दौरान स्त्रियों को भूल से भी रुद्राक्ष को हाथ नहीं लगाना है। इसके बाद पांचवें नियम के अनुसार रुद्राक्ष को हमेशा जिस धागे में
चाहिए वह कभी भी काले रंग का नहीं होना चाहिए। मतलब रुद्राक्ष को काले रंग के धागे में कभी नहीं पिरोना चाहिए। वह धागा हमेशा लाल रंग या पीले रंग का ही होना चाहिए। और साथ ही साथ रुद्राक्ष धारण करने वाले व्यक्ति को तामसिक भोजन भूल से भी नहीं करना चाहिए। मंदिरा पान करने का भी त्याग कर देना चाहिए, क्योंकि बतलाया जाता है यदि आप इन चीज़ों का सेवन करते हैं और आपने रुद्राक्ष धारण किया हुआ है तो उससे रुद्राक्ष का जो भी विपरीत प्रभाव है वह मनुष्य के ऊपर पड़ना प्रारंभ हो जाता है।
साथ स्वयं का पहना हुआ रुद्राक्ष कभी भी किसी दूसरे व्यक्ति को भूल से भी नहीं देना चाहिए। यदि आप रुद्राक्ष की माला बनवा रहे हैं तो हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि इसकी संख्या विषम होनी चाहिए और माला 27 मनकों से कम की नहीं होनी चाहिए। तो यही कुछ नियम थे जिनका आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए जब आप रुद्राक्ष धारण किए हुए हैं या धारण करने वाले हैं, क्योंकि रुद्राक्ष को महादेव का ही अंश अवतार माना गया है और आपके जीवन में रुद्राक्ष का सकारात्मक प्रभाव पड़े तो आपको इन नियमों का अवश्य रूप से पालन करना चाहिए। आशा करती हूँ जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको मेरी यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने प्रियजनों के साथ शेयर अवश्य करें।